Hello Friends Mai Pradeep स्वागत करता हूं हमारे और आपके YouTube channel Online Submit में। दोस्तों, आज के video में बात करने वाले हैं उद्योग आधार के बारे में। अपने उद्योग आधार बिजनेस को रिन्यूअल कैसे करना है, अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को पा सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं, अपने रजिस्ट्रेशन नंबर में जाकर सुधार सकते हैं उद्योग आधार जो भी आपका बिजनेस है। दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है कि कई लोग जाते हैं अपना ऑनलाइन आवेदन करने तो बताता है कि ऑलरेडी एग्जिट, यानी कि उन्होंने पहले से ही रजिस्टर कर रखा होता है और उनका रजिस्ट्रेशन बिजनेस अपना रजिस्टर नहीं कर पाते हैं। तो पूरी तरीके से बताने वाला हूं कि अपना रजिस्टर करने के लिए फिर से कैसे ऑनलाइन आवेदन करना है, अपने कैसे रजिस्ट्रेशन को पा सकते हैं ओटीपी के माध्यम से, उसके बाद कैसे रिन्यूअल का पूरी तरीके से फॉर्म को भरना है। पूरी video को अंत तक देखिएगा, आपको पूरी तरीके से समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं अपने video को शुरू करते हैं और चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पर। तो इस तरीके से मैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर आ गया हूँ। यहाँ पर डिस्क्लेमर शो कर रहा है, देख सकते हैं। गूगल ब्राउजर को ओपन कर लेना है। तो चलिए तो मैं अपने गूगल ब्राउजर को यहाँ पर कंप्यूटर के स्क्रीन पर ओपन कर लिया। यहाँ पर टाइप करेंगे Online Submit डॉट कॉम। याद रहे कि आपको सबमिट में डबल टी टाइप करना है। जो पहला वाला वेबसाइट शो कर रहा है इस पर हमको क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इस पर मैं क्लिक कर दिया हूँ। फाइनली इस वेबसाइट पर दोस्तों जैसे जैसे बता रहा हूँ वैसे वैसे फॉलो कीजिएगा। अगर आपने पहले से ही रजिस्टर कर रखा है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अपना फिर से उसको करेक्शन कर सकते हैं, बिजनेस रजिस्टर का सुधार भी कर सकते हैं और सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं। दोस्तों इस साइट पर आ गए, इस साइट पर हर एक तरह की न्यू न्यू अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाती है। आप लोगों के सामने यहाँ पर है, राइट साइड में सर्च बार का ऑप्शन है, यहाँ पर टाइप करेंगे उद्योग, उसके बाद लिखकर यहाँ पर सर्च पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए जैसे ही मैं सर्च पर क्लिक किया, यहाँ पर बोला जा रहा है M S M E Udyam registration form for new enterprises, इस पर हमको क्लिक कर देना है। आप लोग के सामने मैं जैसे ही उस पर क्लिक कर दिया हूँ, आप लोगों के सामने मैं डायरेक्टली क्या करता हूँ, नीचे आ जाता हूँ। यहाँ पर देखिए रियल मोस्ट यूजफुल इंपॉर्टेंट लिंक, पहला वाला है ऑनलाइन करने का लिंक है, दूसरा वाला सर्टिफिकेट उद्यम का डाउनलोड कर सकते हैं, तीसरा है प्रिंट यूएम सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर ऊपर के में यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन करने वाले लिंक पर क्लिक here पर क्लिक कर लेते हैं। तो चलिए मैं क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं Udyam registration government dot in का Official Website पर आ जाएंगे। अब दोस्तों हमको यहाँ पर क्या करना है, देखिए फॉर्म भरने के लिए तो मुझे तो क्या करना है, पहले वाले पर क्लिक करना होगा, तभी तो पता चलेगा कि रजिस्टर है कि नहीं है। तो पहले वाले पर क्लिक करना है, जो भी आपका आधार नंबर है आधार नंबर फिलअप करना है, उद्यमी का नाम फिलअप करना है और वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। तो फाइनली हम चलिए अपने जो भी आधार नंबर है आधार नंबर को डाल लेता हूँ। उसके बाद नेम ऑफ इंटरप्रेन्योर, जो भी उद्यमी का नाम, जिस जैसे आधार में नाम है वैसे आपको यहाँ पर नाम डाल देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर नाम वगैरह सभी चीज़ें यहाँ पर डाल लेता हूँ। उसके बाद डालने के बाद यहाँ पर वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। चलिए मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर नीचे में यहाँ पर बोला जा रहा है इंटर वन टाइम पासवर्ड आपके मोबाइल पर चला गया। तो चलिए मैं डाल लेता हूँ अपना पासवर्ड को।
और पासवर्ड ओटीपी है जो सेंट नंबर आपको दिखा रहा है लास्ट में बावन दस दिखा रहा है, यानी कि जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो लास्ट में बावन दस है। तो मैं अपने ओटीपी को फिलअप करके वैलिडेट पर क्लिक कर लिए। Your Aadhaar has been successfully verified, you can continue Udyam registration process. अब देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है Udyam Aadhaar memorandum U M has already been done through this Aadhaar number. इसका कहने का मतलब है कि पहले से ही आपने यू एम एक्टिवेट कर लिया है, आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है और फॉर्म को भर लिया है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाएंगे कि कैसे इसको फॉर्म को भरेंगे। फाइनली बात आप लोग समझ गए होंगे। मैं कहना क्या चाहता हूँ कि यहाँ पर आपके सामने इंटरफेस रेड कलर में दिखा दिया कि आपने पहले से ही आवेदन कर रखा है। देखिए यहाँ पर प्रिंट वेरीफाई पर जाएंगे, प्रिंट उद्यम सर्टिफिकेट दिखा रहा है, अपडेट पर जाएंगे तो अपडेट प्रति कैंसिल। तो मुझे चलना है अपडेट वाले सेक्शन पे। फॉरगेट पहले कर लेते हैं, जो भी आपका है फॉरगेट। मैं फॉरगेट करने का मतलब जो भी आपका उद्यम नंबर है पहले उसको जान लेते हैं। उद्यम रजिस्ट्रेशन जानना चाहते हैं, मोबाइल पे क्लिक करेंगे, जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा उसको डालकर वैलिडेट करेंगे। तो यहाँ पर उद्यम रजिस्ट्रेशन को हटा देंगे, उद्यम आधार मेमोरेंडम पे क्लिक करेंगे तभी दिखाएगा। देखिए यहाँ पर inter mobile image not register, तो हम क्या करते हैं उद्योग आधार मेमोरेंडम कर लेते हैं ऊपर में। यहाँ पर जो पहला वाला है, हाँ मैंने कर लिया। उसके बाद मोबाइल को डालकर वैलिडेट करेंगे, ओटीपी चला गया है, फिर से अपने ओटीपी को यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। दोस्तों आपको video कैसा लग रहा है दोस्तों video के नीचे कमेंट करके बताना ना भूलें। देखिए मैंने ओटीपी को डाल लिया, वैलिडेट पर क्लिक किया, रजिस्ट्रेशन नंबर दोस्तों मुझे मिल चुका है यहाँ पर, और इंटरप्राइजेज का नाम भी यहाँ पर मिल चुका है आप लोगों के सामने, अनुज ऑनलाइन सेंटर। तो इस तरीके से हमारा जो भी है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर मिल चुका है, इंटरप्राइजेज का नाम भी मिल चुका है। तो फाइनली हम आपको बताने वाले हैं पूरी तरीके से कि कैसे कैसे आपको क्या करना है, पूरी जानकारी यहाँ पर। तो मुझे जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है मैं इसको एक बार कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी करके रख लेते हैं। अब मुझे क्या करना है, अपडेट करना है। अपडेट करना है तो वो चीज़ आपको ध्यान से देखना है। चलिए अपडेट वाले चलते हैं। अपडेट प्रति कैंसिल उद्यम रजिस्ट्रेशन पे हमको यहाँ पर क्लिक करना है। देखिए ये तो सर्टिफिकेट ये सब डाउनलोड करने का तरीका है, वेरीफाई करना है उद्यम सर्टिफिकेट, तो अपडेट वाले पर क्लिक कर देंगे। जो भी आपका उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर होगा उसको हम क्या करेंगे यहाँ पर डाल देंगे, उद्यम डैश बी आर डैश जो भी है अपने यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। चलिए मैं यहाँ पर फिलअप कर लेता हूँ एक ही में। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मैं नहीं किया, फिर से हम क्या कर लेते हैं, फिर से यहाँ पर मुझे फॉरगेट करना पड़ेगा। जहाँ से जो आईडी था वो पूरी तरीके से यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर डालना है। चलिए मैं डाल लेता हूँ। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर पूरी तरीके से आप लोगों के सामने यहाँ पर मैं कॉपी करके रख लिया हूँ, उसको क्या कर लेंगे यहाँ पर डाल देंगे देख देख कर। चलिए आपके सामने मैं लाइव डाल लेता हूँ, फिर से मैं देख लेता हूँ न्यू टॉप पे जाके, यहाँ पर कॉपी किया हूँ, Double four zero eight three यहाँ पर दिया गया है, डाल दिया हूँ। उसके बाद मोबाइल नंबर जो भी है डाल देंगे। अब देखिए ओ टी पी और ईमेल एज, मैंने ओ टी पी ईमेल पर देना चाहता हूँ तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन चूज करेंगे। मोबाइल देना चाहते हैं तो फर्स्ट पे क्लिक करेंगे, तो मैं मोबाइल पे कर लेता हूँ। यहाँ पर वैलिडेट एंड जनरेट ओ पे क्लिक करेंगे तो बोल रहे हैं कि not register at correct details. तो यहाँ पे जो भी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, वहाँ पर ऊपर में उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर है वो गलत फिल हो रहा है, तो मैं फिर से उसको सही तरीका से ओपन कर लेते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ जो भी हमारा उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर है, एक बार फिलअप कर लेते हैं। चलिए यहाँ पर मैं डाल लेता हूँ। वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे, फिर से प्रिंट वेरीफाई पर जाएंगे जितने भी हैं। अब देखिए हमारा ये फिर से यहाँ पर सर्च करना है, पहले वाले हमें सेकंड ऑप्शन पे मुझे चलना है। यहाँ पर for those already having account इस पर क्लिक करना है। अपना जो भी आधार नंबर है, आधार नंबर, उद्योग आधार नंबर डालेंगे। उसके बाद ओटीपी पहले वाले मोबाइल पर ओटीपी जाएगा और दूसरा ऑप्शन ईमेल पे जाएगा। जिस पे आप भेजना चाहते हैं उस पर आप अपना ओटीपी भेज सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं देख सकते हैं उद्योग आधार नंबर अपना मैं फिलअप कर लिया हूँ। ओ टी पी एंड ईमेल पर, तो ईमेल पर जनरेट कर देंगे। अब जो भी आपके ईमेल आईडी पर मैसेज आया है उसको डाल देंगे। आप दोस्तों मोबाइल वाले पर सिलेक्ट करके भी ले सकते हैं। देखिए दोस्तों मैं वैलिडेट कर लेता हूँ, your Udyog Aadhaar memorandum has been updated successfully. अब देखिए यहाँ पर do you want to migrate from Udyog Aadhaar, तो मुझे हाँ करना है। लेकिन दोस्तों अगर नो करते हैं तो आपका ये मिग्रेट कर दिया जाता है, उसी समय रोक दिया जाता है। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट करता हूँ तो फिर से यहाँ पर वही process, thank for verifying your details, तो यहाँ पर नो नहीं होगा। एक बार नो करने के बाद सबमिट कंटिन्यू करने के बाद नहीं होगा, फिर से वही प्रोसेस जाना होगा। तो मुझे होम बटन पे चलना है। तो चलिए मैं फिर से यहाँ पर होम पे क्लिक कर लेता हूँ और उसके बाद आपको मिग्रेट करके आपको करेक्शन का अपडेट का फॉर्म भर के बताते हैं। होम करने के बाद सेकंड ऑप्शन को चूज कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर फिर से मैं होम कर लेता हूँ आपके सामने लाइव। दोस्तों video आप लोगों को कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फाइनली यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पूरी तरीके से यहाँ पर वैलिडेट कर रहे हैं, तो यहाँ पर यस कर देंगे। फिर से मैं डाल दिया हूँ, मिग्रेट पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए पैन वेरिफिकेशन मांगा जा रहा है, जो भी आपका पैन कार्ड है उस पैन कार्ड को यहाँ पर फिलअप कर लेना है। चलिए मैं पैन कार्ड को फिलअप कर लिया, उसके बाद मैं नीचे चला आता हूँ। चलिए मैं नीचे आ जाता हूँ, यहाँ पर वैलिडेट पर क्लिक कर देंगे। चलिए मैं यहाँ पर दोस्तों आपके सामने लाइव हूँ, मैं वैलिडेट पर यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। चलिए क्लिक कर दिया। Your PAN has been successfully verified, हमारा पैन कार्ड जो भी है वेरीफाई हो चुका है। कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए मैं जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक, पहला वाला ऑप्शन है आईटीआर भरते हैं तो नो है, जीएसटी नो कर दिया। यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पूछा जा रहा है, तो जो भी आपका मोबाइल नंबर है मोबाइल नंबर डाल देंगे, जो भी आपका ईमेल आईडी है ईमेल आईडी को एक बार डाल लेंगे। तो चलिए मैं मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं। चलिए मैं मोबाइल नंबर को फिलअप कर लिया।
अब जो भी आपका ईमेल आईडी है उस ईमेल आईडी को यहाँ पर फिलअप कर देंगे आपके सामने लाइव। चलिए मैं यहाँ पर ईमेल आईडी को भी यहाँ पर फिलअप कर लिया। अब दोस्तों क्या करते हैं, डायरेक्टली क्या चलते हैं, नीचे चला जाता हूँ। चलिए मैं नीचे यहाँ पर देखिए सोशल कैटेगरी, सामाजिक वर्ग, general, S C, S T, O B C क्या है, तो ओबीसी है, एस टी जो भी है सेलेक्ट कर लेंगे। तो ओबीसी मैं सेलेक्ट कर लिया हूँ। जेंडर में मेल हूँ तो मेल सेलेक्ट कर लिया, विकलांगता है तो नो कर दिया विकलांगता। उसके बाद नेम ऑफ इंटरप्राइजेज आपका पहले से डाला गया है यहाँ पर, तो इसको हटाकर अपना जो भी डालना चाहते हैं डाल देंगे। तो चलिए मैं जो भी यहाँ पर डालना चाहता हूँ इंटरप्राइजेज का नाम यहाँ पर मैं फिलअप कर लेता हूँ। दोस्तों video ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा और अच्छा लगेगा फॉर्म भरते समय। आप लोग देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो भी है मैं एक बार डाल लेता हूँ, फिलअप कर लेता हूँ अपने इंटरप्राइजेज का नाम। ये दोस्तों इसको बोला जाता है सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय से विभाग से यहाँ पर पिछड़ा वर्ग के जाति के लिए यहाँ पर दिया जाता है। सभी कैटेगरी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, जिससे आपको बहुत सारी यहाँ पर सुविधा दी जाती है जो आप अपना ऑनलाइन माध्यम से ले सकते हैं। इकाई का नाम, यूनिट का नाम डालेंगे, एक यूनिट ऐड करेंगे अपना, जो भी है जिस चीज़ का काम करते हैं उसका एक अपना यूनिट ऐड करेंगे। अब देखिए यूएम सर्टिफिकेट पहले से एक यूएम सर्टिफिकेट बता रहे थे, इसको आपको वहाँ पर डालना होगा, मैं बताऊँगा प्रीवियस यूएम में। तो चलिए मैं यूनिट नेम पहले डाल लेता हूँ। video दोस्तों ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। इसको एक चेंज कर लेता हूँ, यहाँ पर गलत डाला हूँ, जे कर लेता हूँ। चलिए मैं यहाँ पर फिर से इकाई का नाम में आ जाता हूँ। यहाँ पर जो भी है अपना यहाँ पर नाम वगैरह अच्छे से इसका इकाई का नाम दे देंगे। फर्नीचर वर्क डाल दिया। अब ऐड यूनिट पर क्लिक करेंगे तो ये प्लीज वेट का ऑप्शन आएगा, ऐड हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ऐड हो गया। अब उसके नीचे है दोस्तों यहाँ पर बारहवें number column location of plant unit, इकाई का नाम पूरी तरीके से ऐड प्लांट पे क्लिक करके ऐड करना है। तो चलिए मैं अपने इकाई का नाम यहाँ पर डाल लेता हूँ। दोस्तों video ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा और अच्छा लगेगा। फॉर्म भरते समय कोई भी आप चीज़ काम कर सकते हैं। तो चलिए मैं दोस्तों यहाँ पर जो भी अपना इकाई का नाम है अपना डाल लेता हूँ। चलिए मैं डाल दिया। फ्लैट डोर नंबर जो भी है वो अपना डाल लेता हूँ। वार्ड नंबर यहाँ पर कर देता हूँ, वार्ड नंबर जो भी है डाल लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर क्या है, नेम ऑफ प्रेमिसेस बिल्डिंग्स, परिसर भवन का नाम यहाँ पर डाल देंगे। चलिए मैं डाल लेता हूँ। अपना शहर का नाम जो भी है, ग्राम या शहर का नाम डाल देंगे। जहाँ पर इकाई है, जहाँ पर लोकेशन ऑफ प्लांट, ये प्लांट का लोकेशन डाल रहे हैं। सड़क का नाम जो भी है, कौन सा रोड में है तो वो डाल देंगे। सिटी कौन सा है वो भी फिलअप कर लेंगे। पिन कोड जो भी है यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। पहले मैं यहाँ पर, यहाँ पर रोड का नाम यहाँ पर डाल देता हूँ। यहाँ पर नगर कर लेता हूँ, इसको हटाकर मंदिर को भी हटाकर नगर कर लेता हूँ।
चलिए मैं यहाँ पर सिटी डाल दिया, उसके बाद पिन कोड जो भी है पिन कोड को यहाँ पर डाल लेता हूँ। उसके बाद जो भी आप जिस राज्य से बिलोंग करते हैं उस राज्य को सिलेक्ट कर लेना है। चलो मैं सिलेक्ट कर लिया। जो जिस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं उस डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। ऐड प्लान पर क्लिक कर लेना है। देखिए यहाँ पर क्लिक कर दिया। अब देखिए नीचे है ऑफिशियल एड्रेस यानी कि कार्यालय का पता भरना है। चौदह नंबर कॉलम है यहाँ पर, यदि पिछला है तो यहाँ पर पहले वाले प्रीवियस यूएम पर क्लिक कर लेंगे और जो प्रीवियस यूएम है यहाँ पर डाल देंगे। जो भी आपने यहाँ पर कॉपी किया था इसको पूरी तरीके से कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो मैं डाल दिया हूँ। अब देखिए यहाँ पर स्टेटस ऑफ इंटरप्राइज डेट, यहाँ पर डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन का जो भी आप डेट दिए थे फिर से हमको डेट डाल देना है। यहाँ पर बैंक का नाम डाल देना है। तो चलिए मैं शुरू से दिखाते हैं आपको, डेट पहले यहाँ पर चूज कर लेता हूँ। चलिए मैं यहाँ पर डेट को डाल लेता हूँ, जनवरी कर लेता हूँ यहाँ पर। फाइनली दोस्तों आपको लाइव बता रहा हूँ video दोस्तों ये छोड़ना नहीं है, आपको लास्ट डे देखना है। और दोस्तों एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। डेट ऑफ कमेंसमेंट भी डाल देंगे यहाँ पर, कमेंसमेंट चलो मैं डाल दिया यहाँ पर। अब देखिए बैंक का नाम, जिस बैंक का आप खाता देना चाहते हैं बैंक का पूरी तरीके से नाम डालेंगे। उसके अगला में है यहाँ पर दिखा देते हैं आईएफएससी कोड, जो भी बैंक का आईएफएससी कोड है उसको फिलअप कर लेते हैं। अब देखिए आगे है बैंक अकाउंट नंबर, बैंक खाता संख्या, जो भी आपका अकाउंट नंबर है वो पूरी तरीके से डाल देंगे। अब मैं चलता हूँ नीचे, यहाँ पर सर्विस पे क्लिक कर देंगे। सत्रह नंबर का मैन्युफैक्चरिंग यानी कि विनिर्माण होता है, सर्विस मतलब सेवा देते हैं, तो मुझे सत्रह नंबर में सर्विस को क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर सर्विस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर ट्रेडिंग है तो मैं व्यापारिक ट्रेडिंग कर लेता हूँ। एनआईसी कोड ही महत्वपूर्ण है, तो यहाँ पर मुझे फर्नीचर का काम करना है तो फर्नीचर कर देंगे। फर्नीचर में जो जो कैटेगरी आप चूज करेंगे वही अपना ले लेंगे। जैसे कि अपना जो भी है मैन्युफैक्चर या जो भी वुड लकड़ी का जो भी अपना करते हैं अपना डाल देंगे। Manufacturing already N I C four code five code यहाँ पर ले लेंगे। ऐड एक्टिविटी पे क्लिक कर देंगे तो ऐड हो जाएगा। तो चलिए मैं एक बार पूरी तरीके से यहाँ पर ऐड कर दें। ये पहले से डाला गया था, मैं इसको डिलीट भी कर सकता हूँ, यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ इसको। फिर से यहाँ पर ऐड एक्टिविटी क्लिक कर देंगे। चलिए मैं क्लिक कर दिया, यहाँ पर ऐड हो गया। अब देखिए यहाँ पर आपके संस्थान में पुरुष कितने काम करते हैं, उसके बाद स्त्री कितने काम करते हैं, अदर्स कितने काम करते हैं, तब पूरी तरीके से डाल देंगे। तीन कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर टर्न ओवर कितना है, एग्जाम्पल में मैं दो लाख यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। ऊपर में चला जाता हूँ, यहाँ पर नीचे में आ जाता हूँ और दिखाते हैं आपको टर्न ओवर जो भी है। देखिए रिटर्न डाउन वैल्यू आपका कितना है, बाईस इक्कीस यानी इकतीस मार्च से एक साल का यहाँ पर टर्न ओवर दिखाना रहता है। तो मैं दो लाख कर लेता हूँ, टू लाख से दिखा दिया। यहाँ पर भी two lakh, total turnover during बीस इक्कीस यहाँ पर भी मैं टू लाख कर लेता हूँ। अब देखिए तीनों पोर्टल पर रजिस्टर भी करना चाहता हूँ, government e market, T R D S portal, national career service, तीनों को यस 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 कर लेता हूँ। चलिए मैं यस कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर दिया गया है सबमिट योर पूरी तरीके से भर लिया। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्या करेंगे, पूरी तरीके से एनआईसी कोड को मैंने डाल दिया है, एस एस कर दिया है। लास्ट में submit and get final OTP, यहाँ पर सबमिट कर देंगे। उसके बाद फाइनल ओटीपी डालेंगे, रजिस्टर हो जाएगा, फिर से आपको उद्यम सर्टिफिकेट नंबर मिल जाएगा और 24 घंटा बाद फिर से आपका सर्टिफिकेट जनरेट हो जाएगा। आप उसको रख लीजिएगा और पूरी तरीके से आप अपना पूरी तरीके से सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लीजिएगा। तो फाइनली हो गया हमारा रिन्यूअल, फिर से हम अपना सर्टिफिकेट 24 घंटा बाद डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये video बहुत समझ में आया होगा। video अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले video अगले ट्रिक के साथ।